हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ करेले के अचार की रेसिपी। देखिए, करेले का अचार हम किस तरीके से डालते हैं, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी इसकी वीडियो। और इस तरीके से जब आप करेले का अचार डालेंगे तो ये एक साल तक भी ख़राब नहीं होगा और आप इसे आराम से खा सकते हैं। और ये देखिए, करेले का अचार हमारा कितना खिला खिला और कितना अच्छा बना है। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है और फ़ायदेमंद भी होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने करेले ले लिए हैं। करेले को अच्छे से धोकर कॉटन के कपड़े पर रखकर इनका पानी अच्छे से सुखा लिया है। उसके बाद हम करेले को इस तरीके से काट लेंगे और उनके सारे बीज निकाल देंगे। ये देखिए, करेले हमारे कट के तैयार हो गए हैं। तो अब इनको हम एक डब्बे में डालकर इसमें नमक डालकर और हल्दी रात भर के लिए रख देंगे। तो इसको बोलते हैं अचार को चराना। तो आपकी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं नहीं पता, लेकिन हमारे यहाँ पर बोलते हैं अचार को चराना। तो इससे क्या होता है, जो इसका एक्स्ट्रा पानी होता है वो सारा रात को निकल जाता है और अगर पानी निकलता है तो उसे अचार में ही यूज कर लेते हैं। अचार डालने का प्रोसेस हमारे यहाँ पर यही होता है। तो अब करेले में हमने डाल दिया है नमक, ये डाल दिया हल्दी। अब डब्बे को हिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से। अब ये सारी हल्दी और नमक मिक्स हो गया है और रात भर के लिए इस डब्बे को बंद कर कर हम रख देंगे। अगले दिन इस अचार को हम सुखा देंगे। अगर हम धूप में सुखाएंगे तो एक से डेढ़ घंटे की धूप लगाएंगे बस, और अगर हम पंखे की हवा में सुखाएंगे इसको तो इस तरीके से कॉटन के कपड़े पर फैलाकर तीन से चार घंटे पंखे के नीचे रख देंगे, जिससे कि अच्छे से पानी सूख जाए। अब इनका अच्छे से पानी सूख गया है। मैंने इन्हें धूप में सुखाया था छत पे, तो ये देखिए इनका पानी अच्छे से सूख गया है। तो अब हम अचार डालते हैं। तो अचार डालने के सबसे पहले हम मसाले दिखाती हूँ। मैंने मसाले क्या क्या लिए, मैंने लिए सौंफ, ये लिए मैंने राई, ये लिया मैंने मेथी दाना, ये ली है थोड़ी सी अजवाइन, ये थोड़ा सा जीरा, ये थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा सफ़ेद नमक, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी हींग। ये लिए मैंने थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी लिया कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। तो मसाले मैंने अपने अचार की क्वांटिटी के हिसाब से लिए हैं, आप अपने अचार की क्वांटिटी के हिसाब से लीजिएगा। सबसे पहले ले ली है लोहे की कढ़ाई। इन मसालों को साबुत ही अच्छे से भून लेंगे। तो सबसे पहले हमें जीरा डाल देना है और उसके बाद डाल देनी है अजवाइन और ये डाल देनी है सौंफ। तो सबसे पहले इन तीनों मसालों को दो से तीन मिनट तक चलाना है, बाकी मसाले बाद में ऐड करने हैं। तो इसमें यह भी ध्यान रखना होता है कौन से मसाले पहले डालने हैं और कौन से बाद में। तो ये देखिए हल्की सी ये भुन गई हैं। तो उसके बाद डाल देंगे हम इसमें अपनी सरसों और ये डाल दिया है मैंने मेथी और काली मिर्च। अब अच्छे से सबको मिक्स कर देंगे।
सबसे लास्ट में डाल दी इसमें हींग, क्योंकि हींग को अगर स्टार्टिंग में डालते हैं तो हींग का फ्लेवर ख़त्म हो जाता है, तो इसलिए हींग को सबसे लास्ट में डालते हैं। अब ये मसाले अच्छे से भुन गए हैं, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, तो इन्हें एक ट्रे में निकालेंगे ठंडा होने के लिए। ये देखिए, अब जब ठंडा हो जाएगा इसको तो मिक्सी के जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। अभी मैंने जार में डाल दी है, अब इनका दरदरा मसाला हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए, बारीक नहीं करना है इसको, दरदरा पीसना है इस तरीके से। तो ये मसाला तैयार हो गया है। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा सरसों का तेल चढ़ाकर पका लिया है। सबसे पहले डाल दिए उसमें थोड़ी सी हींग, उसके बाद थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। हल्दी डालने के बाद थोड़ी सी डाल दें कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसमें डाल देंगे हम करेले और गैस को हम बंद कर देंगे और अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। ये जब मिक्स हो जाएगा तो उसके बाद डाल देंगे हम इसमें अपना मसाला। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब ये डाल दिया है मैंने इसमें मसाला। मसाला डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, तो उसके बाद इस अचार को हम कांच के किसी भी जार में डालकर ढक्कन टाइट से बंद करके रख देंगे। उसके बाद आप इसको एक साल तक, छः महीने तक आराम से खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। बीच में इसे एक दो बार धूप लगा दीजिए। तो ये मेरा अचार तैयार है। आप भी ट्राई कीजिए एक बार करेले के अचार की रेसिपी। तो आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अब कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.